जय हिंद दोस्तों, welcome back my channel friend. Friend SSC GD constable के एग्जाम स्टार्ट हो चुके हैं फ्रेंड। तेरह जनवरी के एग्जाम का एनालाइज करने वाले हैं हम, जहां पे उन बच्चों को हेल्प मिलने वाली है जो अपकमिंग जो बच्चे पेपर देने जाने वाले हैं SSC GD कांस्टेबल का। सो उनको काफ़ी अच्छी हेल्प मिलने वाली है कि कितने आपको अटैम्प्ट करने चाहिए क्वेश्चन को, Good Attempt क्या है, डिफिकल्ट लेवल क्या है इस बारी का, तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलने वाले किस टॉपिक से क्या क्या क्वेश्चन आ रहे हैं। सो इस वीडियो के माध्यम से आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी। आप वीडियो को अंत तक देखना, स्किप मत करना फ्रेंड, ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ मिस ना हो जाए, ठीक है। सो फ्रेंड अगर मैं बात करूँ फ्रेंड पेपर के Good Attempt का और डिफिकल्ट लेवल का, सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है फ्रेंड। इस बारी अगर हम बात करें, जो अगर आप जीडी का पेपर देने जा रहे हैं तो 80 में से फ्रेंड अगर आपने छप्पन से पैंसठ के बीच में अटैम्प्ट कर लिया और इतने बीच आप लेके आ गए तो बहुत अच्छे चांस रहेंगे इस बारी आपका जीडी कांस्टेबल क्वालिफाई होने में, ठीक है ना। अगर हम बात करें फ्रेंड जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग की बात करें तो उसमें तेरह से सोलह के बीच में आपका अच्छा अटैम्प्ट माना जाएगा। मैथमेटिक्स के अंदर फ्रेंड पंद्रह सोलह के बीच में अच्छा अटैम्प्ट माना जाएगा और जीके के अंदर फ्रेंड आपका पंद्रह सोलह के बीच में अच्छा अटैम्प्ट रहेगा और इंग्लिश या हिंदी में जो भी है वो उसमें चौदह से पंद्रह के बीच में आपको Good Attempt होने वाला है। तो ओवरऑल अगर आप पचपन से छप्पन से पैंसठ के बीच में अगर आप अटैम्प्ट कर रहे हैं जीडी कांस्टेबल में, सो इस बारी आपका गुड आने वाला है जीडी बिल्कुल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बच्चों के लिए जो इस बारी जीडी का एग्जाम देने देने जा रहे हैं। और पेपर की बात करें फ्रेंड, डिफिकल्ट पेपर की बात करें, लेवल की बात करें तो पेपर इजी टू मॉडरेट बन रहा है, मतलब हार्ड क्वेश्चन नहीं है, मॉडरेट क्वेश्चन है। अगर आपका मैथ में अच्छी कमांड है, थोड़ी अच्छी कमांड है, तो आप इजीली मैथ में अच्छा कर जाएंगे, रीजनिंग में अच्छा कर जाएंगे, ठीक है ना। थोड़ा स्टैटिक पार्ट आ रहा है, थोड़ा जीके के अंदर थोड़ा स्टैटिक पार्ट देखने को मिलेगा मिलेगा साथ में करंट अफेयर अच्छे पूछे जा रहे हैं, सो ये भी एक इंपॉर्टेंट आता है। अगर आपकी इंग्लिश मॉडरेट है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप इजीली इसमें भी अटैम्प्ट करके निकल जाएंगे फ्रेंड। अगर फ्रेंड मैं सेक्शन वाइज बात करूं, कौन से टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, तो फ्रेंड रीजनिंग के अंदर आप देख सकते हो फ्रेंड, अगर आपको आपने पढ़ा होगा स्टेटमेंट कंक्लूजन से क्वेश्चन देखने को मिले हैं दो, एक से दो, ठीक है ना। वेन डायग्राम से क्वेश्चन आ रहे हैं, बोर्ड मास से आपको पता है बोर्ड मास से जनरली क्वेश्चन आता है। तो मतलब रीजनिंग में अगर आपने थोड़ा सा कर रखा है और कोडिंग डिकोडिंग पे थोड़ा हाथ जमा रखा है, बर्ड रिलेशन पे कर रखा है, अल्फाबेट से फ्रेंड तीन से चार क्वेश्चन रहते हैं तो नॉर्मल है ये, ठीक है ना। तो ये जो टॉपिक ज़्यादा रहे हैं इस बारी रीजनिंग के पूछे गए हैं SSC GD कांस्टेबल में, सो आपको देख के चलना है, थोड़ा सा अल्फाबेटिक सीरीज को अच्छी तरह कर लेना है, कोडिंग डिकोडिंग को अच्छी तरह कर लेना है और स्टेटमेंट कंक्लूजन फ्रेंड आते आते नॉर्मल है। तो रीज, जो रीजनिंग ओवरऑल है मतलब कोई दिक्कत नहीं होगी, आप प्रिपरेशन आपने कर रखी है तो आप इजीली अटैम्प्ट करके निकल जाएंगे इसमें से, ठीक है ना। वहीं हिंदी और इंग्लिश की बात करें फ्रेंड, तो अगर आपका नॉर्मल है हिंदी इंग्लिश में, अगर आप मॉडरेट हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। Fill in the blanks normal आते हैं, सेंटेंस इंप्रूवमेंट आते आते हैं, एरर डिटेक्शन आते ही हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आती है, मतलब नॉर्मल है। अगर आपने थोड़ा सा एसएससी के लेवल की तैयारी कर रखी होगी, एसएससी मतलब कि जो हम सीएचएल भरते हैं, एमटीएस भरते हैं, तो उस लेवल की भी तैयारी कर रखी होगी तो ये बहुत ईजी है आपके लिए, कुछ प्रॉब्लम नहीं करने वाला है, ठीक है ना। स्पेलिंग के एक दो क्वेश्चन देखने को मिले, कॉम्प्रिहेंशन पाँच क्वेश्चन आते ही आते हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ये कॉम्प्रिहेंशन अगर आपको इंग्लिश पढ़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है तो यहाँ से पांच क्वेश्चन आप बहुत आराम से ले जाएंगे। ईडियम फ्रेजेस, एंटोनिम, सिनोनिम, ये नॉर्मल है, एक दो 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 एक दो एक दो क्वेश्चन देखने को यहाँ से मिल रहे हैंगे, ठीक है।
अगर फ्रेंड इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे लिए मैथ मैथमेटिक्स की बात करूँ मैं तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है फ्रेंड। यहाँ पे पूरा का पूरा पेपर आपका S L C M S C F देख सकते हो, प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन आ रहा है, मतलब कि अरिथमेटिक आपका अच्छा है, सो ये आप इजीली कवर कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। L S C F L C M से एक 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 दो दो क्वेश्चन, प्रॉफिट लॉस से एक दो से क्वेश्चन, परसेंटेज से दो से तीन क्वेश्चन, रेशियो प्रोपोर्शन से दो से एक से दो क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैथ का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि फ्रेंड यहाँ अगर आपने करेक्ट करा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको एक पूरा नंबर मिलने वाला है, ठीक है ना। यहाँ पे आपको तुक्के की जरूरत नहीं पड़ती है। यहाँ पे आपका क्या होता है कि आपको आता है तो यस, नहीं तो नो। सो इसलिए मैथ का जिसका भी स्ट्रॉन्ग होगा ना तो वो पूरे में से पूरे भी ले जा सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए, आपको मैथ को अच्छी तरह करके चलना है, मैथ और रीजनिंग में, ताकि आप यहाँ से अच्छे नंबर निकाल पाएँ, ताकि इंग्लिश या जीएस में आपके कम भी रहते हैं सो वो वहाँ पे कवर कर सको आप। सो ये इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए। और फ्रेंड अब बात करें बात करें फ्रेंड कट ऑफ की, तो इस बारी जो कट ऑफ मैं आपको दिखा दूंगा एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या बनेगी, तो जल, जल्दी ही मैं एक्सपेक्ट कट ऑफ लेके आऊँगा कि जो इस बारी जीडी की जो कट ऑफ रहने वाली होगी, एक्सपेक्टेशन जो हमारी रहेगी वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है ना। सो आप प्रिपरेशन जो करें कंटिन्यूसली रिवीजन में फोकस रखें और रिवीजन ज़्यादा करें, मैथ पे ज़्यादा फोकस रखें, रिवीजन करते रहें ताकि करंट अफेयर ज़्यादा पढ़े फ्रेंड, ठीक है ना। करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है तो करंट अफेयर ज़्यादा पढ़ते रहें ताकि वहाँ से कोई भी क्वेश्चन आप इजीली अटैम्प्ट कर सकें, ठीक है। तो अभी के लिए फ्रेंड इतने वीडियो आपको कैसी लगी लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको time to time important updates मिलती रहें। So thank you for watching my video friend, thank you, bye bye, thank you friends.